ओम शांति, ओम शांति। मैं एक आत्मा हूँ। इस शरीर का नाम यशपाल है। दिल्ली निवासी हूँ और बिजनेसमैन हूँ। मुझे 2008 में हार्ट की तकलीफ़ हुई थी और स्टंट डला था। उसके बाद फिर 2016 में दोबारा हार्ट की तकलीफ़ हुई और फिर दोबारा स्टंट डला। उसके बाद मुझे 2022 में दिसंबर में फिर तकलीफ़ स्टार्ट हुई। पहले लगा शायद सर्दी की वजह से है, बाद में डॉक्टर को दिखाया, एक दिन दिक्कत ज़्यादा हो गई, सीने में दर्द हुआ, रात को चार बजे हॉस्पिटल गए तो वहाँ पता लगा कि फिर जो है ब्लॉकेज आ गई है हार्ट में और फिर डॉक्टर ने जो था दो स्टंट डाल दिए, यानी अब तक मुझे चार स्टंट डल चुके। उसके बाद डॉक्टर ने चेकअप के लिए बुलाया और उसके बाद उन्होंने मुझे बताया कि जो पहले वाला एक स्टंट डला हुआ था उसमें फिर रुकावट स्टार्ट हो गई है और उसका भी ऑपरेशन जो है फिर करना पड़ेगा। तो पूरा परिवार चिंतित था, मैं भी चिंतित था। उसके बाद एक दिन व्हाट्सएप पे शिवानी बहन जी का एक वीडियो आया जिसमें मुझे ये जानकारी हुई कि कोई कैट का एक प्रोग्राम जो है यहाँ माउंट आबू में चलता है, जो कि डॉक्टर सतीश गुप्ता चलाते हैं, और उससे जो है ये ब्लॉकेज जो है और कई अन्य तरह की बीमारियाँ जो हैं वो दूर हो जाती हैं। तो उसको सर्च किया, ढूंढा, पता किया, तो वो प्रोग्राम के लिए हमने निवेदन किया तो हमें उसकी अनुमति मिल गई। और जो सात मई से तेरह मई तक के प्रोग्राम में मैं आया हुआ हूँ और ऐसा प्रतीत होता है ये सात दिनों में ये प्रोग्राम अटेंड करने के बाद कि जितना सुना था उससे कई अधिक पाया, एक अद्भुत अनुभूति हुई है, एक ऐसी आत्मिक शांति मिली है। और डॉक्टर साहब ने जैसे जैसे हमें बताया है, वास्तव में हमारी बीमारियां जो हैं वो शारीरिक से ज़्यादा मानसिक हैं और वो बाबा से जुड़ने की जो प्रेरणा देते हैं उससे हमारी मानसिक बीमारियां दूर होती हैं, हमें आत्मबल मिलता है और शक्ति मिलती है। और इतने से छः दिन का, अभी तो आज सातवां दिन है, छः दिन के प्रोग्राम में ही हमें ऐसा लग रहा है कि निश्चित रूप से जो है हमारी बीमारी दूर हो गई है। और अगर कोई कहीं कमी है तो जो हम घर जाके उसका पालन करेंगे तो निश्चित रूप से दूर हो जाएगी। और मैं बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ कि ये जो महान आत्मा हमारे बीच कार्य कर रही हैं बाबा की कृपा से। डॉक्टर सतीश गुप्ता जी, इनको हम अधिक से अधिक सहयोग दें और जैसे ये हमें बताते हैं उसका हम पालन करें और ये अधिक से अधिक रोगियों की सेवा करें और जो हॉस्पिटल बन रहा है उसमें अधिक से अधिक डॉक्टर को तैयार करें ताकि भविष्य में आगे हमारे आने वाले बच्चों के लिए सही गाइडेंस मिल सके। ओम शांति।
ओम शांति। मैं एक आत्मा हूँ। इस शरीर का नाम दिव्येश शाह है। पेशे से मैं डॉक्टर हूँ। पिछले 25 साल से बड़ौदा शहर में जनरल सर्जन के होद्दे से मैं प्रैक्टिस कर रहा हूँ। खुद का हॉस्पिटल है। आ, मुझे करीब एक साल पहले से ऐसा महसूस होने लगा था कि मेरी थोड़ी धड़कनें तेज़ हो रही है, जिसके पश्चात मैंने डॉक्टर होने के कारण थोड़ा जल्दी अपना इन्वेस्टिगेशन करवा लिया। कुछ लोग इतनी छोटी बात को ध्यान में नहीं लेते। इन्वेस्टिगेशन करवाने के पश्चात मुझे पता चला कि मेरी जो नलियाँ हैं उसकी एनाटॉमी बोलते हैं वो थोड़ी टेढ़ी मेढ़ी है और उसमें से एक नली 80% ब्लॉक हो चुकी है। सारे जानकारी वाले कार्डियोलॉजिस्ट और डॉक्टर से बात होने के पश्चात पता चला कि इसमें सिर्फ बाईपास एक ही इलाज है। हालांकि मेरी आयु कम थी, मेरे सर पे काफ़ी जिम्मेवारी थी और मैं अपने एसोसिएशन का प्रेसिडेंट उस वक्त था और काफ़ी ऊंचे ऊंचे हुद्दे संभाल रहा था। लोग तो लोगों के बहकाव में मैं आ गया थोड़ा। मुझे लगा कि ऑपरेशन नहीं करवाऊंगा तो शायद किसी भी समय पे मुझे कोई भी तकलीफ़ हो सकती है। वैसे उस वक्त तकलीफ़ नहीं थी, पर कभी होने के डर से मैंने एक बार ऑपरेशन करवा लिया। ऑपरेशन करवाने के पश्चात जब मैं लोगों से मिला तो मेरी और मैंने ये शिवानी दीदी का वीडियो देखा, नंदू भाई करके एक बीके है हमारे यहाँ जो जिनसे मेरी बात हुई, तो उससे मुझे जानकारी मिली कि इस तरह से आ, माउंट आबू में डॉक्टर सतीश गुप्ता जी जो है वो कैड का प्रोग्राम चलाते हैं। तो मैंने उनको अपने सारे रिपोर्ट्स भिजवाए। सर ने बहुत ही अच्छे से रिपोर्ट देख के मुझे बताया कि भाई ये आपका ऑपरेशन जो हुआ है वो तो एकदम सही हुआ है, पर ये तो बीमारी का अंत नहीं है। इसमें तो उन्होंने बताया कि हम दस पिछले 25 साल से कैड का प्रोग्राम चला रहे हैं और काफ़ी पेशेंट्स को हमने देखा है कि ब्लॉक में फिर से ब्लॉक हो जाते हैं, स्टेंट में भी दोबारा स्टेंट डलवानी पड़ती है। तो आप ऐसा हो तो हमारा कैड का प्रोग्राम अभी जो चल रहा है उसमें आ जाओ और आप देख लो कि किस तरह से ये काम करता है। तो मुझे वैसे तो काफ़ी जानकारी माइंड बॉडी वगैरह की थी, तो मैंने सोचा कि नहीं एक बार ये प्रोग्राम हम अटेंड कर लेते हैं और शायद बाबा की यही इच्छा थी तो हम उनके बुलावे पे यहाँ आ गए।
अभी यहाँ CAD Programme में आके हमने देखा कि भाई ये जो बीमारी है, कोई भी बीमारी, वो माइंड, बॉडी और सोल, ये तीन तरह की तकलीफ़ों से होती, तीन चीज़ों से होती है। और उसमें भी ये जो हमारा शरीर है उससे भी ज़्यादा अधिक अधिकतम रोल जो है वो अपने मन का है, जो हमारी आत्मा को वीक कर देता है। तो ये जो बीमारी है उसकी जड़ जो है वो मन में बैठी हुई है, मन में बसी हुई है। हर चीज़ को गलत तरीके से देखना, बहुत उत्तेजित रहना, जैसे कि शायद अभी पिछले दस वर्षों से तो मैं काफ़ी शांत हो गया हूँ, पर जिस तरह से सर सर से बात हुई शुरुआत के दिनों में जब मैंने अपनी हॉस्पिटल खुद की बनाई, तो उस वक्त शायद करियर बिल्डिंग में मैं काफ़ी खो चुका था, भावुक हो चुका था, मेरा टाइप ए पर्सनालिटी था, काफ़ी स्ट्रेस में रहता था। तो शायद ये सब कारण थे जो इतनी कम उम्र में मुझे इस बीमारी का आ, शिकार होना पड़ा। वैसे और चीज़ों में देखने जाओ तो मैं खुद भी सोच रहा था, मैं भी काफ़ी सरप्राइज़ हो गया था कि भाई मैं कोई बुरी आदत नहीं है, मेरा वेट ज़्यादा नहीं है, मैं रेगुलर एक्सरसाइज करता हूँ, खुराक भी मैं अच्छी लेता हूँ, तो मुझे तो ये बीमारी नहीं होनी चाहिए। और उसकी वजह से मैं थोड़ा दुखी भी हो गया था जब मुझे पता चला कि ये बीमारी है। पर सर ने बताया कि भाई इसमें दुखी होने की बात नहीं है, ये कुछ पिछले सालों में जो आपने स्ट्रेस लिया है उसकी वजह से हुआ है। तो संक्षिप्त में मैं इतना ही कहना चाहूँगा कि ये जो बीमारी है, बीमारी का जड़ सारी बीमारियों का, सिर्फ कैड में हमने ये देखा कि हार्ट का नहीं, सारी बीमारियों, डायबिटीज़ ले लो, ब्लड प्रेशर ले लो, जोड़ों का दर्द ले लो, कमर का दर्द ले लो, हेडेक ले लो, सारी बीमारी का जो जड़ है वो अपना दिमाग है। तो उसकी ट्रीटमेंट भी उतनी ही इम्पोर्टेंट है। आ, शायद आज तो मैं ये कह पाऊँगा कि हमारी Medical ट्रीटमेंट से अधिक इम्पोर्टेंट है कि आप अपनी मानसिक मनोदशा को अच्छा रखो, पॉजिटिव सोचो। आध्यात्मिक तो आ, सब लोग होना ज़रूरी है, बाबा से कनेक्टेड रहो। आ, मेरे यहाँ आने के पहले मैं अच्छी बात ये कर सका कि मैं दस सात दिन का राजयोग का कोर्स हमारे नज़दीक में एक सेंटर था वहाँ करके आया, तो जो कि मैं ये चीज़ें पहले नहीं जानता था, तो सात दिन के कोर्स में मैं अच्छे से अपने दिमाग को तैयार करके यहाँ आया कि भाई ये राजयोग मेडिटेशन क्या है और इससे मन को किस तरह से शांति प्राप्त हो सकती है। और यहाँ पिछले पाँच छः सात दिन से रहते हैं, बहुत ही सुंदर वातावरण है, इतना अच्छा पहाड़ियों के नीचे जो पॉजिटिव वाइब्रेशंस यहाँ के हैं उसी से आधे रोग तो उसी से दूर हो जाते हैं। और इसके साथ साथ जिस तरह से हमारी केयर ली गई और राजाओं की तरह हमको रखा गया है यहाँ पे, वो बहुत ही सहलाने वाली बात थी। खुराक भी इतनी इम्पोर्टेंट है, खुराक के बारे में भी बहुत अच्छी जानकारी दी गई हमको और अच्छा उसी तरह से खुराक खिलाया भी गया हमको और आगे बताया भी गया कि इस तरह से अगर आप फॉलो करोगे तो मन को पॉजिटिव रखोगे, खुराक अच्छे से खाओगे और अपनी दवाइयाँ जो बैर मिनिमम लेनी है वो लेते रहोगे और प्रोग्राम को अच्छे से फॉलो करोगे तो शत प्रतिशत इसमें इसमें हमको सक्सेस मिलेगा। और मैं कॉन्फिडेंट हूँ कि यहाँ से जाने के बाद ये सब चीज़ों का पालन करके मैं ये बीमारी को अपने शरीर में वापस जगह नहीं दूंगा और इससे अधिकतम और कोई भी बीमारी नहीं आएगी, इसकी भी मैं केयर लूँगा। ओम शांति। ये जो मेरे बगल में भाई बैठे हैं वो आप देख सकते हो, कम, बहुत ही कम आयु के, सिर्फ तीस साल की आयु है इनकी। आ, नाम आपका? हाँ, विवेक पाल सिंह, ये ग्वालियर से आए हैं। आ, सिर्फ बायु बाईस साल की कम उम्र में इनको पहला पहली बार गैस की तकलीफ़ हुई थी। जब उन्हों उनको बताया गया डॉक्टरों के द्वारा कि भी ये गैस की बीमारी है, आप इसकी चिंता मत लो, ज़्यादा चिंता करने से तकलीफ़ और बढ़ेगी, और उन्होंने इनको ज़्यादा केयर नहीं किया। उसके बाद दो हज़ार उन्नीस में, जैसे छब्बीस साल की आयु में इनको पहला अटैक आ गया। जब अटैक आया ग्वालियर में दिखाया तो डॉक्टरों ने बोला कि इनको तीन तीन वेसल्स ब्लॉक है, जो इनके मानने में ही नहीं आया, क्योंकि छब्बीस साल की कम आयु में इस तरह से अटैक आना और वेसल्स ब्लॉक होना, इनको डॉक्टरों पे शक हो गया। इन्होंने काफ़ी डॉक्टरों की सलाह ली, सब डॉक्टर ने बताया कि इनको बाईपास करना पड़ेगा। उसके बाद उनको नज़दीकी बीके सेंटर से और उनके घर में से पता चला कि इस तरह से CAD Programme चल रहा है, तो इस बार इन्होंने भी यहाँ एनरोल किया। और <clears throat> छब्बीस साल की आयु से तीस साल तक, अभी इनकी तीस साल की आयु है, चार साल से ये आ, बाकी सारी Medical मैनेजमेंट और सब कुछ कर रहे हैं। और आज कैड में आने के बाद इनको जड़ पता चली कि भी इनकी ये कम आयु में जो आ, अटैक की बीमारी हुई है उसकी भी जड़ इनकी चिंतित पर्सनालिटी है और खान पान में जो ये ध्यान शायद नहीं रखते थे पिछले आ, दिनों में, उसकी वजह से हुआ है। तो मेरे सिर्फ कहने का मतलब और ज़्यादा बताने का मतलब यही है कि ये सोचना कि ये बीमारी आ, आगे की जाके उम्र में पै, पै, पहले हम लोग ये देखते थे कि ये उम्र सत्तर साल अस्सी साल में साठ साल के बाद आती थी, अभी तो ये तीस तीस साल बीस बीस साल में आनी शुरू हो गई है। तो मेरी ये गुजारिश है कि आप घर में अपने बच्चों के ऊपर भी ध्यान दें, बच्चों को भी स्ट्रेस मुक्त रखें और उनको अच्छा भोजन जो है, सात्विक भोजन है, वो खाने की सलाह दें और उनको भी एक स्पिरिचुअल क्वोशंट जो है वो बढ़ाने के लिए आप हेल्प कर। ओम शांति।
ओम शांति।